Hi friends, welcome to my channel. मैं Sanatan Pal आप लोगों के सामने और एक डॉक्यूमेंट रिलेटेड वीडियो लेके आ गया। तो आज का जो वीडियो है, voter ID, duplicate voter ID कैसे बनाता है, ठीक है। डुप्लीकेट मतलब आपको तभी बनेगा जब आपका Voter आईडी आग लग गया, खो गया या फिर डिस्ट्रॉयड हो गया या फिर आपका कोई फ्लड हुआ तो फ्लड में आपका Voter आईडी का कुछ पता नहीं चल रहा है। मतलब Voter आईडी तो आपके पास है लेकिन उसमें कुछ नाम, फोटो वगैरह कुछ पता नहीं चल रहा है। तो वो सिचुएशन पे आपको क्या करना है, अभी किधर भी जाने की ज़रूरत नहीं, आप घर बैठ के आप आपका Voter आईडी फिर से दोबारा नया बना सकते हैं, ठीक है। तो कैसे बनाना है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, पूरा डिटेल्स मैं आप लोगों को आगे बताऊंगा। तो वीडियो को ज़्यादा मैं लंबा नहीं करूंगा, तो सीधा कंप्यूटर स्क्रीन पे चलते हैं।
गूगल ओपन कर लेना है, फिर नेशनल वोटर पोर्टल search कर लेना है। नेशनल वोटर पोर्टल सर्विस इसमें क्लिक करने के बाद अभी देखिए वोटर पोर्टल इधर आ गया, तो इसमें क्लिक कर देना है। इसमें करने के बाद क्रिएट एन अकाउंट, जिसका अकाउंट ऑलरेडी है वो लॉगिन कर सकते हैं, जिसका नहीं है तो क्रिएट एन अकाउंट। अभी इधर mobile number और ओ टी ईमेल एड्रेस, तो आप mobile number से भी कर सकते हैं, ईमेल एड्रेस से भी कर सकते हैं। मोबाइल ईमेल एड्रेस से करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, OTP नहीं भी आ सकता है। मैं बहुत बार ट्राई किया, नहीं आया था। mobile number डालने के बाद सेंड OTP, सेंड OTP हो गया। अभी वेरिफिकेशन कोड, आपका मोबाइल पे सिक्स डिजिट का कोड गया होगा, तो वो कोड आपको डालना है। कोड डालने के बाद वेरीफाई कर देना है। वेरीफाई करने के बाद देखिए सक्सेस का मैसेज आ जाएगा। फिर क्रिएट पासवर्ड, पासवर्ड कैसे डालना है, पासवर्ड मिनिमम सिक्स कैरेक्टर का होना चाहिए, उसमें से एक डिजिट होना चाहिए, फिर एक स्पेशल कैरेक्टर होना चाहिए और एटलीस्ट वन अपर केस होना चाहिए। तो वो हिसाब से आपको पासवर्ड डाल देना है, ठीक है। तो पासवर्ड अगर सही होगा आप ये हिसाब से डाल देंगे तो ऐसा ग्रीन टिक आ जाएगा, अगर नहीं होगा तो ऐसे येलो रह जाएगा। फिर कैप्चर को रिफ्रेश कर लेना एक बार, क्योंकि वरना फिर आपको दोबारा करना पड़ेगा। तो कैप्चर को रिफ्रेश करने के बाद अभी टर्म्स कंडीशन को टिक करके क्रिएट एन अकाउंट। फिर देखिए welcome to the voter portal, let's start the journey with single entry point for voter service, please complete your profile in next step all level voter service. तो नेक्स्ट स्टेप में आ जाना है। नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, बस आपका नाम डालना है, सरनेम डालना है, कौन से स्टेट से आप हो और जेंडर क्या है, इतना ही डालना है, ठीक है। ये देखिए इधर जेंडर सिलेक्ट कर देगा। फिर अभी देखिए कोई भी स्टेट का हो सबका एक ही है, मतलब एक ही सिस्टम है, तो कोई कभी स्टेट आप सिलेक्ट कर सकते हो, आपका जो स्टेट है आप सिलेक्ट कर लेना है। फिर देखिए इधर आ गया, इधर आपका प्रोफाइल बन गया, तो आप इधर से भी चेक कर सकते हैं correction in the voter ID, पूरे डिटेल्स आपका जो भी वोटर का Voter ID का काम इसमें से पूरा हो जाएगा। करेक्शन इन Voter ID इसमें क्लिक करना है। अभी देखिए राइट साइड में डिलेट्रेशन ऑफ Voter ID ये भी है, आधार लिंकेज भी है, न्यू वोटर रजिस्ट्रेशन भी है, तो मैं ये क्लिक कर दूंगा, मेरे, मुझे ये चाहिए, करेक्शन चाहिए तो करेक्शन। अभी देखिए इधर आ गया, नाम आ जाएगा। आ, फिर आपको ये कुछ नहीं करना, बस सीधा लिस्ट स्टार्ट, ठीक है। फिर yes I have the voter ID number अगर है, अगर नहीं है तो आपको नो में क्लिक करना है। नो में क्लिक करेंगे तो आपको वही आपको पूरा डिटेल्स भरना पड़ेगा। फिर मैं Voter ID डालने के बाद फेस डिटेल्स, डिटेल्स अभी देखिए इधर फाउंड किया है, इधर फाउंड किया है कि ये देखिए Voter ID number के साथ फिर प्रोसीड में डाल देना है। प्रोसीड में डालने के बाद देखिए पूरा डिटेल्स आ गया, नाम के साथ पिताजी का नाम, जेंडर, असेंबली, फिर पार्ट नंबर, सब कुछ आ गया। इसको एक बार चेक कर लेना है, ठीक है। सही रहता है, फिर भी एक चेक, एक बार चेक कर लेना है, ठीक है। फिर save and continue. Reason for applying form number eight, ठीक है। अभी देखिए आप कौन से वजह से आप करेक्शन करना चाहते हो, एक एक आदमी का एक एक रहता है। तो मुझे कुछ नहीं है, issue of replacement EPIC without correction, तो मुझे विदाउट करेक्शन में क्लिक कर दूंगा मैं। अभी देखिए सेव एंड कंटिन्यू, उसमें क्लिक कर देना है। उसमें करने के बाद अभी देखिए फिर से आपका मोबाइल पे mobile number डालना है, फिर से आपका mobile number डालना है, फिर OTP आएगा, फिर OTP वेरीफाई करना है, ठीक है। सेम प्रोसेस पहले जैसे किए थे वैसे ही सेम प्रोसेस। सेंड OTP पे क्लिक करने के बाद अभी OTP आएगा सिक्स डिजिट का। अभी फिर वेरीफाई पे क्लिक करना है। अभी देखिए सक्सेस का हो गया, your mobile number से वेरीफाई। अभी क्या है, reason for applying replacement of EPIC card, अभी लॉस्ट, डिस्ट्रॉयड और म्यूटिलेटेड। तो इसमें आप कौन सा वजह से आप अपना कार्ड रिप्लेसमेंट करना चाहते हो, ठीक है। म्यूटिलेटेड करोगे तो आपके पास है, डिस्ट्रॉय, मेरे हिसाब से डिस्ट्रॉय कर देना सही है, क्योंकि डिस्ट्रॉय में कुछ रिकॉर्ड भी नहीं है, मतलब आपके पास वो कार्ड है ही नहीं, आपके पास से डिस्ट्रॉय हो गया, आग लग गया या फिर पानी में खो गया, ऐसा खोना तो नहीं है, मतलब पानी में डूब गया तो नेचुरल डिजास्टर में जो भी है, addhaar number इधर डाल देना है। अगर addhaar number नहीं है तो नो में क्लिक करना है, नीचे वाला में क्लिक करना है।
तो addhaar number डालने के बाद reason for the replacement of voter ID, ठीक है, इधर आपको रीज़न लिख देना है कौन से किसकी वजह से आप voter आईडी कार्ड रिप्लेसमेंट करना चाहते हो, ठीक है। जैसे आप ऊपर सिलेक्ट किए हैं डिस्ट्रॉयड, तो डिस्ट्रॉयड में क्या क्या आता है, आग लग गया, फिर फ्लड आ गया, और आपका नेचुरल और भी कोई डिजास्टर जैसे तूफान आ गया उसके वजह से डिस्ट्रॉय हो गया, तो ये सब चीज़ जो है आपको लिख देना। तो मैं ऐसे लिख दूंगा due to small fire incident, फिर सेव एंड कंटिन्यू। ये हो गया। देखिए फॉर्म नंबर एट, ये जो है फॉर्म नंबर एट पूरा डिटेल्स इसमें आ गया, मतलब कौन से वजह से आपका कहाँ का असेंबली है पूरा आ जाता है, मतलब आपका एड्रेस नहीं आएगा, एड्रेस तो आपको पहले से ही है। तो ये सब जो है जो लोग एड्रेस चेंज करता है आप इधर कुछ भी एडिट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। आपको बस दिखाने के लिए दिया है, टर्म्स कंडीशन है, तो इधर से कुछ भी आप एडिट नहीं कर सकते, बस आप एक बार चेक कर लेना है। चेक कर लेने के बाद फिर आपको सीधा इधर से सबमिट करना है। अभी देखिए नीचे फोटोग्राफी का भी है, तो ये सब हम लोग को ज़रूरत नहीं है, तो इसको लेके घबराना नहीं है, इसको लेके कुछ घबराना नहीं। देखिए इधर लिख दिया है कि flood, fire, others natural disaster, जो मैं पहले बोला था वही है। तो इधर और भी है, आप एक बार चेक कर लेना अगर चाहिए तो। फिर आप लेफ्ट एडिट फॉर्म में भी एडिट कर सकते हैं अगर आपको कुछ गलती हुआ तो। फिर सबमिट में क्लिक कर देना, सब कुछ सही है तो सबमिट में क्लिक कर देना है। अभी देखिए congratulation, you have success to submit your application, application reference number ID भी दे दिया है। इसको क्या करना है, नोट करके रख देना है, इन फ्यूचर आपका काम आ सकता है। अगर नहीं चाहता है तो नहीं भी, वो आपका मर्जी है, ठीक है। तो फिर भी आप कॉपी करके रखना सही है, तो कॉपी करके फिर होम में क्लिक कर देना है। आपको ट्रैक करके भी दिखाऊंगा क्या स्टेटस है, कैसे ट्रैक भी करता है, कैसे ट्रैक करता है, ट्रैक स्टेटस। अभी देखिए इधर कंप्लेन, कंप्लेन नहीं करना है, एप्लीकेशन पे जाना है, एंटर द रेफरेंस नंबर। अभी रेफरेंस नंबर वो वाला मैं पेस्ट कर दूंगा, ट्रैक योर स्टेटस। अभी देखिए इधर क्या है, your tracking application status submitted, अभी सबमिटेड दिखा रहा है। अभी इसके बाद क्या होगा, बी एल ओ अपॉइंटेड, तो booth level officer has been assigned for your submit application, मतलब आपका जो बूथ लेवल ऑफिसर है वो असाइन करेगा सब आप जो एप्लीकेशन किए हैं, ठीक है। फिर फील्ड वेरीफाइड, फिर फील्ड में आपका घर पे भी आ सकता है, आके वेरीफाई भी कर सकता है, हाँ ये सही है, तो आपका जो दिया है रीज़न सही है, तो वो वेरिफिकेशन हो जाने के बाद फिर अगर आपको एप्लीकेशन एक्सेप्ट हो गया तो आपको सात दिन में आपका Voter आईडी मिल जाएगा, बाई पोस्ट भी मिल सकता है, जो बी एल ओ अपॉइंटेड करेगा वो भी दे के जा सकता है। अगर रिजेक्ट हो गया तो फिर सही करके आपको फिर से एप्लीकेशन करना है, इसका कुछ घबराना नहीं है अगर रिजेक्ट हो गया तो, ठीक है।
ये जो प्रोसेस है, ये प्रोसेस से आपका Voter आईडी नया बन के घर बैठे किधर भी जाने की ज़रूरत नहीं है, तो आपका Voter आईडी घर पे आ जाएगा। तो इतना ही प्रोसेस था। अगर मेरा वीडियो में कुछ सही इन्फॉर्मेशन लगा तो मेरा चैनल को थोड़ा सब्सक्राइब कर दीजिए और सभी को हैप्पी दिवाली। तो सब अच्छा रहिए, खुश रहिए, दिवाली अच्छे से बिताइए। मिलते हैं अगला वीडियो में, तब तक के लिए बाय।